नमस्कार, RS Annapurnn Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम लाल भाजी या जिसे हम लाल साग या लाल माठ भी कहते हैं, हमने लाल भाजी ले लिया है। इसकी हम पत्तियाँ तोड़ लेते हैं। इसमें बहुत कचरा होता है तो इसे हमें साफ़ करना है और ऊपर की नरम डंडी को हम तोड़ के ले लेंगे और इसे हम अच्छी तरह तीन चार पानी में धोकर बारीक काट लेंगे। कढ़ाई में हमने एक बड़ा चम्मच तेल गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल गर्म हो गया है तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और सात आठ लहसुन की कलियाँ बारीक काट के डाल देंगे। इसे हल्का सा लाल होने देंगे। इसके बाद हम डाल देते हैं हरी मिर्च। तीन चार हरी मिर्च बारीक काट के लिया है। इसे भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फिर एक बड़ा साइज़ का प्याज हम बारीक काट के डालेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह पका लेंगे। हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ इसे हल्का सा गलाने तक हमें इसे पकाना है। अब इसमें डाल देते हैं हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच। इसे भी साथ में हम पकाएंगे। इस साग को आप दाल चावल के साथ या रोटी के साथ खाएं, ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। अब ये प्याज पक चुका है, हल्का सा गल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। हमने दो टमाटर, बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है, उसे बारीक काट के डाला है। टमाटर गलने तक इसे हमें पकाना है और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं ताकि टमाटर जल्दी गल जाए। अच्छी तरह मिला दिया है और इसे ढककर हम गलने तक पकाएंगे। देखिए टमाटर भी अच्छी तरह पक चुका है, टमाटर पूरी तरह गल चुका है। तो इसमें डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसे भी अच्छी तरह मिला लेते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें डाल देते हैं एक बड़ा साइज़ का आलू, जिसे हमने छीलकर इस तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ लाल साग और इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसे हमने अच्छे से धो लिया था और इसका पानी पूरी तरह निकाल लिया है। फिर इसके बाद इसमें डाला है। इस तरह हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसे हम ढककर पकाएंगे। देखिए इसे ढक देते हैं और बीच-बीच में इसमें हम चलाते रहेंगे ताकि ये साग, अ, नीचे से लगे नहीं और अच्छी तरह पक जाए।
देखिए अब ये साग बनके तैयार है। ये लाल भाजी हमारी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। इसमें का आलू भी देखिए अब कट रहा इस तरह अच्छे से पक चुका है। तो ये हमारे Aalu Aur Lalbhaji की सब्ज़ी बनके रेडी है। ये सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी होती है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।